Hello friends, कैसे हो? मेरा नाम है sanjiv manjotra और आज हम टॉपिक लेके आए प्राइसिंग पे ही, क्योंकि पहले भी हमने प्राइसिंग की कुछ डेफिनेशंस की थी और कुछ रहती थी, उन्हें आज हम डिस्कस करते हैं। तो बड़ा इंटरेस्टिंग टॉपिक होने वाला है, चलिए शुरू करते हैं फटाफट से। और जो प्राइसिंग में हमारे पास अगली प्राइसिंग स्ट्रेटजी आएगी वो कौन सी है? That is the predatory pricing. Predatory pricing, predatory का मतलब ही क्या है? शिकार करते हैं ना हम, ठीक है ना। Selling the services at a very low cost, हम लो कॉस्ट पे सर्विसेज को देते हैं। और हमारा, हमारा मेन मकसद क्या होता है कि कंपटीशन, कंपटीशन में किसी को रहने नहीं देना, मतलब कंपटीशन से बाहर, बाहर कर देना सभी को, और इतना प्राइस कम कर देना। हालांकि ये, अ, हम अच्छी प्रैक्टिस नहीं मानी जाती। तो कई बार क्या होता है, मजबूरी में हम क्या करते हैं, कुछ ऐसे, अ, हमारे, अ, मार्केटियर्स हैं, वो क्या करते हैं कि अपने प्रोडक्ट को, अपने प्रोडक्ट को बहुत ही कम प्राइस पे लॉन्च कर देते हैं, ठीक है ना। उसमें इंटेंट क्या था? With the intent of, with the intent of driving competitors out of the market, out of the market. अब ये करना क्यों पड़ता है? जब हम, हमें लगता है, कई बार क्या लगता है कि हमारा प्रोडक्ट इतना ज़्यादा मार्केट में नहीं बिक रहा, अगर नहीं बिक रहा तो फिर हम क्या करते हैं, हमारे कॉम्पिटिटर्स भी आ जाते हैं। फिर उस कॉम्पिटिटर, कॉम्पिटिटर जब आते हैं तो हम क्या, हमारा मेन मकसद क्या होता है कि चलो यार हम एकदम से प्राइस को कम कर देते हैं। कम करेंगे तो क्या होगा, कुछ ना कुछ लोग हमारे प्रोडक्ट को बाय करने के लिए आएंगे। पर ये टेक्निक जो हमारी होती है predatory pricing, ये काफ़ी लंबे समय तक कामयाब नहीं रहती, सही नहीं रहती। तो ये कुछ सर्कमस्टांसेस में इन स्ट्रेटजीज को, इन प्रैक्टिसेस को यूज़ किया जा सकता है। फिर अगली हमारे पास आती है that is the, हम कह सकते हैं जी, और क्या है हमारे पास, टू पार्ट प्राइसिंग भी है एक, टू पार्ट प्राइसिंग। अब टू पार्ट प्राइसिंग में क्या है? टू पार्ट प्राइसिंग में है कि हम दो हिस्सों में प्राइस को सेट करते हैं। सर्विसेज के केस, केस में अगर बात करें, एक सर्विसेज का पार्ट जो होता है हमारा, उसका, उसका प्राइस हम फिक्स कर देते हैं। फिर अगला जो हम प्राइस सेट करते हैं वो उसकी यूजेज पे डिपेंड करता है। जैसे हमारा, अ, हमारा टेलीफोन का या हमारे मोबाइल का जो बिल आता है उसमें हम एक रेंट फिक्स कर देते हैं। हमारा रेंट क्या होता है, फिक्स होता है, जैसे हंड्रेड रुपीज़, हंड्रेड रुपीज़ उसके ऊपर, ये तो एक हमारा प्राइस सेट हो गया ना। टू पार्ट प्राइसिंग की बात कर रहा हूँ। एक हिस्सा क्या है जिसमें हमने प्राइस को फिक्स कर दिया, फिक्स कर दिया हंड्रेड।
उसके बाद जो भी उसके चार्जेस होंगे जो लगेंगे उसकी यूजेज पे डिपेंड करेगा। अगर वो ज़्यादा यूज़ करेगा, अगर इंटरनेट में भी अगर बात करें, अगर अनलिमिटेड प्लान नहीं है तो उसकी यूजेज पे डिपेंड करेगा। उसके यूजेज पे जितना ज़्यादा यूज़ करेगा उतना ज़्यादा वो ऐड होता जाएगा, जितना कम करेगा उतना कम होगा। पर ये हंड्रेड रुपीज़ तो उसका जो हम कह सकते हैं जो उन्होंने रेंट आएगा ही आएगा, बाकी जो आएगा वो डिपेंड करेगा उसकी यूजेज पे। इसे हम बोलते हैं that is the two, two part pricing. फिर एक आती है हमारे पास BackwardPRICING। BackwardPRICING कई बार क्या होता है कि कुछ ऐसे डिसीजन लिए जाते हैं जिसमें हम प्राइस को बढ़ा देते हैं, कई बार मजबूरी में बढ़ाना पड़ता है, तो फिर कस्टमर्स उनको एक्सेप्ट नहीं करता, कस्टमर एक्सपेक्ट, एक्सपेक्ट नहीं करेगा, तो फिर जब वो उसका हम कह सकते हैं, अ, विद्रोह करते हैं, ठीक है, तो फिर उस प्राइस को हमें कम करना पड़ता है। जैसे मान लो, अ, टैक्सी के प्राइसेस बढ़ जाएँ, या टैक्सी के जो टैक्सी चार्जेस बढ़ जाते हैं, या जब हम सफ़र करते हैं हमारे डेली जो कम्यूटर्स हैं तो बसेस के किराए बढ़ जाएं या रेल, रेल, रेलवे के किराए बढ़ जाएं। जैसे भी मान लो जैसे कोविड के बाद शायद अगर फेयर्स बढ़ेंगे, बढ़ेंगे तो बढ़ेंगे तो उससे उसमें क्या है कि कुछ लोग उसमें कुछ जो हिस्सा लोगों का वो उसको एक्सेप्ट नहीं करेगा, तो अगर वो उसका हम कह सकते हैं विद्रोह करेंगे तो फिर क्या करना पड़ेगा, मजबूरी में हम क्या कर सकते हैं, जो हमारा ओरिजिनल प्राइस था पहले जो फेयर था उस पर हम दोबारा आ जाते हैं, उसे हम बोलते हैं BackwardPRICING। मतलब जो प्राइस हमने बढ़ा दिया, बढ़ा दिया था, लोगों ने एक्सपेक्ट नहीं किया था और एक्सेप्ट भी नहीं किया था, और एक्सेप्ट नहीं किया तो फिर वापस उसी प्राइस पे हम आ जाते हैं, उसे हम बोलते हैं that is the BackwardPRICING। ठीक है, उसके बाद जी हमारे पास और काफ़ी सारी आती है PROMOTIONAL PRICING। PROMOTIONAL PRICING में क्या है, PROMOTIONAL PRICING में क्या है कि हम प्रमोशनल ऑफर्स देते हैं, जैसे buy one get one free, इस तरीके के जब अपने कस्टमर्स को हम प्रमोशनल ऑफर्स देते हैं, buy one get one free, forty percent discount, fifty percent discount, इस तरीके की प्राइसिंग को हम क्या बोलते हैं, that is the PROMOTIONAL PRICING। Hope कि आपको ये टॉपिक अच्छे से समझ आया होगा, इंटरेस्टिंग भी लगा होगा। प्राइसिंग की सीरीज चल रही है कुछ, तो उसमें हमने काफ़ी सारी PRICING STRATEGIES पहले भी डिस्कस की थी। होप कि आपको आज का लेक्चर भी अच्छे से समझ आएगा, इंटरेस्टिंग लगा होगा। अगले marketing लेक्चर में दोबारा हाजिर होंगे, तब तक के लिए इजाज़त दीजिए। पर aapka gurukul चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करिए। फिर मिलेंगे। Thank you, good bye, take care.